तो दोस्तों, आलू की सब्ज़ी बनाने का सभी का अपना अंदाज़ होता है। आज मैं आपके लिए आलू की सब्ज़ी बनाने की एक बहुत ही अनोखी रेसिपी लाई हूँ। अगर आपके घर पे मेहमान आए हुए हैं या फिर आपको कुछ स्पेशल बनाना है ना तो ये वाली रेसिपी पक्का ट्राई करना। मैंने यहाँ पर दो कच्चे आलू ले लिए हैं, उनको छील कर इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। साथ ही यहाँ पे मैंने आधा कटोरी चने की दाल ले ली थी, जिसको मैंने तीन से चार घंटे के लिए भिगो दिया। फूल कर ये एक कप के करीब हो चुकी है। अब चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर मिक्सर जार ले लिया है और उसमें हम सबसे पहले डालेंगे अपने कच्चे आलू और उसके बाद हम इसमें डालेंगे दो हरी मिर्च। मैंने यहाँ पर दो छोटी वाली हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है और चने की दाल। एक बात का ध्यान हमें यहाँ पर ये देना है कि इसे पीसते वक्त हम इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे, क्योंकि जो कच्चे आलू हैं उसमें नमी होती है और जो चने की दाल है वो हमारी भीगी हुई है। तो पानी की ज़रूरत हमें यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं है। आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया सी पेस्ट हमारी बनकर रेडी हो चुकी है। अब इस पेस्ट में हम डालेंगे नमक और थोड़ा सा हल्दी पाउडर। एक टीस्पून से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने नमक डाला है और एक तिहाई छोटा चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर डालकर बहुत ही अच्छे तरीके से इसे एक बार हम मिक्स कर लेते हैं। और आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी जो ये पेस्ट है बनकर तैयार हो चुकी है। अब हमें यहाँ पर क्या करना है, हमने ले ली है एक प्लेट और उसके ऊपर लगा देंगे थोड़ा सा ऑयल। आप कोई भी प्लेट ले सकते हैं या फिर केक टिन ले सकते हैं जिसमें आपको इसे स्टीम करने में आसानी हो, आप वो चीज़ यहाँ पर इस्तेमाल कर लीजिए। मेरे पास ये प्लेट है, इस प्लेट को मैंने थोड़ा सा ऑयल से ब्रशिंग करके ग्रीस कर लिया है और हमारा ये जो मिश्रण है ना, ये सारा ही मिश्रण अब हम इसमें ऐड कर देंगे। अच्छी तरह से आप चम्मच की हेल्प से इस मिश्रण को चारों ओर फैलाइए और एकदम फ्लैट कर दीजिए। और बहुत ज़्यादा ना हमें इसे थिक नहीं रखना, इस बात का हमें बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, क्योंकि अगर हम यहाँ पर इसे बहुत ज़्यादा थिक रखेंगे ना तो स्टीम होने के बाद इसकी थिकनेस थोड़ी और बढ़ जाती है। तो इसीलिए हमें क्या करना है, इसको जितना पतला फैला सकते हैं उतना फैलाकर रेडी कर लेते हैं। अब यहाँ पर एक पैन में मैंने ले लिए हैं दो छोटे छोटे साइज़ के प्याज जिन्हें रफली काटा है, दो छोटे साइज़ के टमाटर, इन्हें भी मैंने रफली कट कर लिया है। साथ ही लहसुन की तीन से चार कलियाँ और तीन से चार सूखी वाली लाल मिर्च। अच्छा, एक बात का यहाँ पे और ध्यान देना है, जो यहाँ पे मैंने लाल मिर्च इस्तेमाल की है ना, वो कम तीखी वाली है। अगर आप बहुत ज़्यादा तीखी वाली इस्तेमाल कर रहे हैं तो एक ही इस्तेमाल करें, वरना जो हमारी ये सब्ज़ी है वो बहुत ज़्यादा स्पाइसी हो जाएगी। कम तीखी वाली थी तो मैंने दो से तीन का इस्तेमाल यहाँ पर कर लिया है। अब हमने पैन में डाल दिया है एक कप पानी। अब मैं यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑन कर लेती हूँ। एक कप पानी हम यहाँ पर डालेंगे जितने में सारी सब्जियाँ जो हैं भीग जाएँ। उसके ऊपर मैंने एक प्लेट रख दी है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, जिसके ऊपर डॉट्स हैं। अगर आपके पास कोई प्लेट हो या फिर छलनी हो, जो भी आपके पास घर में अवेलेबल हो, आप उसका इस्तेमाल कर लें और इसे इस तरह से कवर कर देंगे जिससे क्या हो, जो ऊपर वाली प्लेट है उसमें स्टीम बहुत अच्छे से बन पाए। अब पंद्रह मिनट मैंने इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर छोड़ दिया था। पंद्रह मिनट के बाद आपको मैं यहाँ पर ढक्कन हटा के दिखा रही हूँ। हमारा जो मिश्रण है वो बहुत ही बढ़िया से स्टीम हो चुका है। चाकू से भी मैंने इसे एक बार चेक कर लिया, ये अंदर तक पक चुका है, कच्चा बिल्कुल भी नहीं है। तो अब इस स्टेज पर इन सभी चीज़ों को हम हटा लेते हैं। गैस का फ्लेम बंद कर लेते हैं और इसे हम बड़ी ही सावधानी से बाहर निकाल लेते हैं। दूसरी ओर यहाँ पे ये ढक्कन हटा देंगे तो हमारी जो सब्जियाँ हमने नीचे रखी थी वो भी बहुत अच्छी तरह से स्टीम हो चुकी हैं। अब यहाँ पर जो मिश्रण है थोड़ा सा ठंडा हो गया है तो इसे मैं चाकू की हेल्प से इस तरह से छोटे छोटे स्क्वायर में कट कर लेती हूँ। वैसे शेप आपकी मर्ज़ी है, आप बहुत ज़्यादा छोटे शेप्स में भी कट कर सकते हैं, थोड़े मीडियम साइज़ के या थोड़े बड़े साइज़ के स्क्वायर्स में भी इसे कट कर सकते हैं, जैसे भी आपको खाने में आसानी हो और देखने में सुंदर लगे।
लगे।
तो बस आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसे मैंने इस तरह से कट लगा लिया है और यहाँ पर अब इस नाश्ते को हम बाहर निकाल लेते हैं। लाइक अगर आप चाहें ना तो इसे थोड़ा सा राई और करी लीव्स का तड़का लगाकर एज अ नाश्ता भी खा सकते हैं। ये बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। यहाँ पर ये देखिए हल्का सा गर्म था, अगर थोड़ा सा और अच्छे से ठंडा करेंगे तो बड़ी ही आसानी से ये प्लेट से बाहर आ जाएगा। और ये देखिए एकदम परफेक्टली सारे पीसेस इसके बाहर आ रहे हैं। तो यहाँ पर जो हमारे कच्चे आलू के स्क्वायर्स हैं ना, वो बनकर तैयार हो चुके हैं सारे। ये देखिए कितने सॉफ्ट हैं, आप देख सकते हैं एकदम जालीदार बने हैं, बहुत ही लाइट वेटेड हैं। अब बस ये यहाँ पर रेडी हो चुके हैं। चलिए हम अपनी ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। तो उस ग्रेवी को बनाने के लिए हमने जितनी सब्जियाँ स्टीम की थी ना, वो सारी ही सब्जियों को थोड़ा सा ठंडा कर लिया है मैंने। मिक्सर जार में डालेंगे और थोड़ा सा दो तीन चम्मच के करीब पानी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, क्योंकि स्टीम करते वक्त जितना भी पानी था वो सारा ख़त्म हो गया। तो थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि जो हमारी पेस्ट है वो बहुत ही स्मूथ बने। और अब यहाँ पर मैंने इसे पीस कर तैयार कर लिया है और ये बढ़िया सी स्मूथ पेस्ट हमारी रेडी हो चुकी है। सभी चीज़ें हमारी तैयार हो चुकी हैं। तो बस चलिए अब अपनी रेसिपी की तरफ चलते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल ले लिया। जैसे ही तेल हमारा गर्म हो जाएगा हम उसमें डालेंगे एक टीस्पून जीरा और जो पेस्ट हमने बनाकर तैयार की थी जीरा के चटकने के बाद अब वो पेस्ट हम इसमें डाल देंगे।
डाल देंगे।
साथ ही उसी मिक्सर जार में थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि जितना भी एक्स्ट्रा मसाला है वो सारा निकल के यहाँ पर आ जाए। तो दो तीन चम्मच पानी डाल के सारा एक्स्ट्रा पानी मैंने इसमें ऐड कर लिया है। और अब हमें क्या करना है ना, इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे बेसिक सूखे मसाले। तो जैसे ही ग्रेवी हमारी थोड़े से बॉयल में आ जाएगी ना, हम इसमें सूखे मसालों में डालेंगे एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, एक तिहाई छोटा चम्मच हमने यहाँ पर हल्दी पाउडर का डाला है, एक छोटा चम्मच मैंने यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च का डाला है। दोस्तों, जो लाल मिर्च है वो हमने ग्रेवी पीसते वक्त भी इस्तेमाल की है, तो आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से ही इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड कीजिएगा, बहुत ज़्यादा ना हो जाए इस बात का ज़रूर ध्यान कीजिएगा। तो मैंने यहाँ पर सिर्फ कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का यूज़ किया है, जो कम तीखी होती है और कलर अच्छा देती हैं। साथ ही हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और इन सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। ढक्कन लगाकर तब तक कुक करेंगे जब तक हमारी ये ग्रेवी बढ़िया से कुक ना हो जाए, इसमें जो मॉइस्चर है, पानी की जो मात्रा है वो कम हो जाए, साथ ही जो तेल है ना वो अलग होने लग जाए। तो दो से चार मिनट बिल्कुल लो फ्लेम पर आप इसे कवर करके रख दें। अब दो से चार मिनट के बाद आप यहाँ पर देखिए जो कढ़ाई में कॉर्नर में तेल है ना अलग दिखाई दे रहा है, हमारा मसाला बहुत अच्छे से भुना जा चुका है। तो अब हमने जो आलू के स्क्वायर्स बनाकर रखे थे अब वो हम इसमें ऐड करेंगे और इसे बहुत ही बढ़िया से मिक्स करेंगे। आज जो सब्जी मैं बना रही हूँ ना वो थोड़ी ग्रेवी वाली रसेदार सब्जी बना रही हूँ, तो इसके लिए इसे मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे पानी। वैसे दोस्तों अगर आप थोड़ी सी रिच और रॉयल सब्जी चाहते हैं तो यहाँ पर अमूल की क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर वो आपकी मर्ज़ी है। मैंने यहाँ पर आज एक कप से थोड़ा सा ज़्यादा इसमें पानी ऐड किया है। उसके साथ ही अब हम इसमें डालेंगे काफ़ी सारा फ्रेश बारीक कटा हुआ हरा धनिया और सबसे ज़रूरी जो चीज़ है ना वो है भुनी हुई कसूरी मेथी। तो कसूरी मेथी को हल्के से गर्म तवे पे मैंने भून लिया था, उसके बाद हाथों से क्रश करके वो अब हम इसमें ऐड करेंगे। ये बहुत ही लजीज फ्लेवर देती है, आपको इसे ज़रूर ऐड करना है, स्किप नहीं करना। साथ ही मैंने इसमें डाला है आधा सैशे मैगी मसाला। मैगी मसाला ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऐड करें या तो चाहें तो आप गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं। अब बस इन सभी चीज़ों को बहुत ही बढ़िया से हम मिक्स करेंगे, कवर करके बिल्कुल धीमी आंच पर सात से आठ मिनट तक पकने देंगे। ऐसा करने से क्या होगा, जो हमारी ग्रेवी है वो भी थिक हो जाएगी, साथ ही जो हमने आलू के स्क्वायर्स बनाए हैं उनके अंदर भी बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर चला जाएगा। तो बस मैंने यहाँ पर इसे कवर करके सात आठ मिनट कुक कर लिया है। अब यहाँ पर आप देखिए हमारी जो सब्जी है कितनी लजीज दिख रही है। दोस्तों ये सिर्फ लजीज दिख नहीं रही, ये बहुत ही कमाल की रेसिपी है। आप इसे रोटी, पराठा, नान, कुलचा किसी के भी साथ सर्व कीजिए, कोई नहीं बता पाएगा कि आपने इसे कैसे बनाया है और इसका जो टेस्ट है ना वो बहुत ही कमाल का है। कुछ यूनिक और कुछ हटके खाने की इच्छा हो ना तो इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। बहुत ही आसानी से घर में रखी चीज़ों से बन जाएगी, कोई ज़्यादा झंझट नहीं है, बस एक टेक्निक फॉलो करनी है। तो आप एक बार इस रेसिपी को पक्का ट्राई करना और मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर लिखकर बताना कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको दोस्तों मेरी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो लाइक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ, बाय।